Good morning everyone, this is Manisha, welcome back to my channel. क्या आपकी शादी होने वाली है या आपके घर में किसी की शादी है, रिश्तेदारों में शादी है या दोस्तों के यहाँ, तो सबसे पहले दिमाग में ये आता है कि कौन सा बेस्ट वाला स्किन केयर फॉलो करें। चाहे लड़के हों या लड़कियाँ, सभी के मन में होता है कि मैं शादी में सबसे अलग दिखूं, मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा निखार हो, ग्लोइंग स्किन हो। हम जाते हैं सबसे पहले शीशे के सामने और देखते हैं कि हमारे स्किन में क्या सब प्रॉब्लम्स है, इसको कैसे रिपेयर करेंगे। इन्हीं सब दिक्कतों को ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए लेके आई हूँ DIY face ubtan, जिसे आप फेस और बॉडी दोनों पर यूज़ कर सकते हैं। ये फेस पॉलिशिंग, बॉडी पॉलिशिंग का भी बहुत अच्छे से काम करेगा। ये ubtan बिल्कुल नेचुरल है, घर में सारे इंग्रेडिएंट्स आसानी से मिल जाएंगे। पुराने ज़माने में जब हमारे घर में शादियां होती थी तब ये यूज़ किए जाते थे। इस तरह से स्किन केयर फॉलो करके वो लोग सालों तक अपना निखार, ग्लो मेंटेन करके रखते थे। क्योंकि आजकल जितना पोल्यूशन है पहले नहीं था, लोग जंक फूड नहीं खाते थे, जो स्किन केयर वो फॉलो करते थे उसके अंदर कोई भी केमिकल नहीं होता था, बिल्कुल नेचुरल होता था। आजकल जो केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट हम यूज़ करते हैं इंस्टेंट रिजल्ट तो दे देता है, लेकिन स्किन को डैमेज करता है। ज़रूरी नहीं आपकी शादी हो तभी ये ubtan लगा सकते हैं। अगर आप अपने स्किन का एक्स्ट्रा ध्यान रखना चाहते हैं तो ये ubtan लगाइए, मैजिकल रिजल्ट देगा। ये हमारे स्किन से डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन, डलनेस हटाएगा। कई लोगों के फेस पे निशान होते हैं जो लंबे समय से चले आ रहे हैं, बिल्कुल भी हटने का नाम नहीं लेते हैं, तो जिद्दी से जिद्दी निशान को हटाएगा, डायरेक्टली वर्क करेगा उस पर। हमारे फेस से टैनिंग को हटाएगा, डेड स्किन को रिमूव करेगा, स्किन को प्रॉपरली इवन करेगा। बेसिकली जितनी भी चीज़ एक बढ़िया वाला फेशियल या मास्क डिलीवर करता है, ये ubtan लगाने से आपको मिलेगा। इस तरह मैंने अपने फेस को मिल्क के साथ क्लीन किया है, आप फेस वॉश करके भी आ सकते हैं। चलिए देखते हैं कि ubtan बनाने के लिए हमें क्या सब इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सबसे पहले हमें चाहिए मसूर दाल। ये नेचुरल फेस पैक का काम करती है। मसूर दाल खाने में भी टेस्टी और काफ़ी हेल्दी होती है। इसे छोटे-छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। ये हमारे स्किन से टैनिंग और डेड स्किन को रिमूव करती है, प्रॉपरली एक्सफोलिएट करती है स्किन को। मैं बड़े दो चम्मच ले रही हूँ मसूर दाल, क्योंकि फुल बॉडी के लिए ubtan बनाऊंगी। आप सिर्फ फेस के लिए बनाना चाहते हैं तो छोटे चम्मच से ले सकते हैं। इसे अच्छे से धो लिया है दो तीन पानी से। अगर आपके पास मसूर दाल का पाउडर है तो वही ले लीजिए। इसे भिगोने के लिए पानी की जगह डाल रही हूँ मिल्क। अगर हमने दो चम्मच दाल डाला है तो इसमें छः चम्मच डालेंगे मिल्क, क्योंकि ये धीरे-धीरे दाल फूलने लगेगी। इसी तरह से आप भी रेशियो रखना, एक चम्मच दाल में दो चम्मच मिल्क डालना है। इसे मैंने रात को ही भिगो दिया था ताकि सुबह तक अच्छे से फूल जाए, ताकि ब्लेंड करने में आसानी हो। मसूर दाल नेचुरल ब्लीच का भी काम करती है, हमारे स्किन को लाइटन और वाइटन करती है। मार्केट वाले ब्लीच जब हम लगाते हैं उसमें अमोनिया होता है, केमिकल रहता है। सुबह में देखो फूल के कितने बड़े बड़े हो गए इसके दाने। सेकंड इंग्रेडिएंट है पपाया। इतना सारा नहीं डालना है, मैं खाने के लिए भी काट रही हूँ। एक स्लाइस इसमें से निकाल लेंगे। फ्रूट डालने से हमारा ubtan काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेटिंग हो जाएगा।
पपाया हमारे स्किन से डार्क पैचेस डिस्कलरेशन को हटाता है। दाल दो चम्मच डाला था, इसलिए पपाया के भी मैं दो टुकड़े डालने वाली हूँ। थर्ड इंग्रेडिएंट में ले रही हूँ टर्मरिक। मेरे पास कच्ची हल्दी है इसलिए डाल रही हूँ, आप हल्दी पाउडर भी डालिए, कोई इशू नहीं है, लेकिन ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप सिर्फ फेस के लिए बना रहे हैं तो पिंच ऑफ टर्मरिक डालिए। मैं फुल बॉडी के लिए बना रही हूँ इसलिए इतना डाला है, ताकि इसकी गुडनेस आ जाए, लेकिन येलो कलर जो हमारे स्किन पे आ जाता है वो ना आए। अब इन सभी को मिक्स करने के लिए, डाइल्यूट करने के लिए एक बढ़िया वाला लिक्विड चाहिए। इसके लिए मैं ले रही हूँ कर्ड। कर्ड के अंदर होता है लैक्टिक एसिड जो हमारे स्किन को लाइटन करता है और मॉइस्चर देता है। उबटन हमारे स्किन को ड्राई ना करे इसलिए कर्ड ऐड करेंगे, ये मॉइस्चर देगा। इन सभी को मिक्सी जार में डाल के फाइन पेस्ट बना लेंगे। मिल्क में दाल को भिगोया था, मिल्क से ही मैंने अपने स्किन को क्लीन किया। ये बेस्ट क्लींजर का काम करता है। मैंने बड़ा वाला जार ले लिया, इसके हिसाब से ये कम है तो कोई कोई दाने से रह रहे हैं, आप छोटे वाले में करना। अगर आपके पास पहले से दाल का पाउडर है फिर इतना टाइम नहीं लगने वाला। इसमें मिक्स करने वाली हूँ दो चम्मच बेसन। अगर ये ज़्यादा लिक्विडी सा हो रहा है तो बेसन थोड़ा सा और ऐड कर देंगे। बेसन हमारे स्किन से डार्क स्पॉट और पिगमेंटेशन को फेड करने का काम करता है। सभी को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अगर आप अपने स्किन पे ग्लो चाहते हैं, लंबे समय तक अपनी स्किन को यूथफुल बनाए रखना चाहते हैं, तो अपनी बॉडी को इंटरनली हेल्दी और फिट रखना होगा। अगर आपकी शादी होने वाली है या कोई शादी अटेंड करने वाले हैं, स्किन पे प्रॉपर ग्लो चाहते हैं, तो दो तीन महीने पहले से जंक फूड अवॉइड करना पड़ेगा। आपको हेल्दी फूड की ओर जाना होगा। फ्रूट्स, जूस, एक्सरसाइज, योगा, ये सारी चीज़ें मिलके आपको ग्लोइंग स्किन प्रोवाइड करेगी। क्योंकि ऊपर से आप कितने भी तरह तरह के मास्क लगा लें, महंगे वाले फेशियल करवा लें, बॉडी पॉलिशिंग, फेस पॉलिशिंग करवा लें, जंक फूड की तरफ जा रहे हैं तो आपके स्किन पे कुछ भी वर्क नहीं करेगा। पिंपल्स होंगे, एक्ने होंगे, डार्क स्पॉट निशान जो है वो भी नहीं जाएंगे, क्योंकि इससे गट क्लियर नहीं होंगे। इसके लिए फाइबर वाली चीज़ें खाएं। पपीता हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा है, ये सालों भर मिलता भी है। साथ में सीजनल फ्रूट्स भी कुछ और ऐड कर सकते हैं। पपीते को जूस या स्मूदी जैसे बना के भी पी सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये सबसे आसान रहता है। एक प्लेट भर के ब्रेकफास्ट में ले लो। इसके साथ ही पानी का इंटेक बढ़ाना है। इससे बॉडी में जो भी टॉक्सिन होते हैं वो फ्लश आउट हो जाते हैं। सिंपल से कुछ योगा प्राणायाम भी कर लिया करो, जिससे आपकी बॉडी फिट रहेगी। अब चलते हैं उबटन के एप्लीकेशन की तरफ। अगर ये ज़्यादा थिक हो जाए तो इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रख के ज़्यादा पानी सा हो जाएगा फिर चेहरे पे टिकेगा नहीं, इधर उधर टपकेगा। पूरे फेस पे अच्छे से लगा लेंगे थोड़ी सी थिक लेयर में। इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो आपके स्किन के सारे प्रॉब्लम्स पे वर्क करे। मसूर दाल के बारे में मैंने बताया, हल्दी हल्दी एक हेल्थ पावर हाउस है। इसके साथ साथ हमारे स्किन को बहुत सारे बेनिफिट्स देता है, इम्यूनिटी बूस्टर है। आप सभी को पता है गर्म दूध में हल्दी डालकर पीने से शरीर में कहीं भी दर्द हो से राहत मिलती है। अगर आपके स्किन पे सालों से टैनिंग हो रही है, बिल्कुल भी हट नहीं रही, एक बार टर्मरिक को यूज़ करके देखो।
डी टैन करवा लिया फिर भी टैनिंग नहीं जा रही, एक बार हल्दी को यूज़ करके देखो। टर्मरिक एंड बेसन को पहले ज़माने से ही स्किन केयर में यूज़ करते हैं। इसमें एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। स्किन पे कोई भी इन्फेक्शन होता है उसे हटाने का काम करती है हल्दी। फुल बॉडी के लिए ये ubtan है तो इसे हाथ, पैर, गले सभी जगहों पे लगाएंगे। अभी मैं आपको कम लगा के दिखा रही हूँ क्योंकि इधर उधर थोड़ा सा फैल जाता है। आप आराम से वॉशरूम में जाके फुल बॉडी पे ये ubtan लगा के 15 से 20 मिनट रखिए। बहुत अच्छे से सुखाना नहीं है। 20 मिनट के बाद आप हल्के हल्के हाथों से इस तरह से मसाज कर लेंगे और फिर पानी से धो लेना है। That's it. जहाँ जहाँ आपकी स्किन पे काले दाग धब्बे हैं, अनइवन स्किन है तो वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा लगाएंगे। बेसन भी डाला है इसमें, ये नेचुरली एक्सफोलिएट करता है, डार्क स्पॉट के निशान को फेड करने का काम भी करता है। बेसन हमारे स्किन से एक्सेस ऑयल को खींच लेता है। ये सभी टाइप के स्किन को जाता है, नॉर्मल, ऑयली, ड्राई सभी स्किन पे सूट करता है, बेस्ट रिजल्ट देता है। थोड़ा थोड़ा सा सूखने लगा, यहाँ पे मसाज करने से इधर उधर फैल जाएगा। तो मैं जल्दी से नहा के मिलती हूँ आप लोगों से। बिल्कुल भी ड्राई नहीं लग रही, सॉफ्ट है स्किन। इसमें मैंने पपाया भी डाला था तो वो प्रॉपर हाइड्रेशन देगा। यहाँ पे मैंने ले लिया आलमंड ऑयल। आप अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र जो भी लगाते हैं थोड़ा सा लगा लें। वैसे बिल्कुल भी स्किन ड्राई नहीं कर रही है। पपाया मैंने खाने और लगाने दोनों में यूज़ किया है, दोनों जगह बेस्ट काम करता है। अगर हमारे स्किन पे डलनेस हो रही है तो पपाया उस पर डायरेक्टली वर्क करता है। पपाया डाल देने से ये वाला ubtan रेगुलर से स्पेशल हो गया है। ये हमारे स्किन को स्मूदर और शाइनी बनाता है, स्किन को सपल रखेगा और स्किन में इलास्टिसिटी ऐड करेगा। साथ ही ये स्ट्रॉन्ग एक्सफोलिएटर का भी काम करता है। हमारे स्किन से जितने भी डेड स्किन सेल्स होते हैं उसको रिमूव करता है। इस DIY ubtan को हफ्ते में 2 बार लगाना है, कोई भी रेमेडी ओवरडू नहीं करनी चाहिए। अगर आप इस ubtan को एक महीने तक हफ्ते में 2 बार लगाते हो तो आपके स्किन की जितनी भी समस्याएं हैं आप उनको प्रॉपरली रिपेयर कर सकते हो। Healthy glowing skin, glass skin, clear skin घर बैठे अचीव कर सकते हो। 15 दिन में आपको विजिबल रिजल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे। ये ubtan किसी भी एज के लोग लगा सकते हैं, बिल्कुल नेचुरल है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ और जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.